ये इस सीरीज का छठा और आखिरी पार्ट है। इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर को ख़त्म करने वाले हैं। इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर को 15वें पैराग्राफ से लेकर इसके 24वें पैराग्राफ तक पूरा समझ लेंगे। पिछले वीडियो में हम लोग इस चैप्टर को इस लाइन तक समझ चुके थे, जो कि 14वां पैराग्राफ था। अगर आपने इस चैप्टर को यहाँ तक नहीं समझा है तो पहले उसे ज़रूर देख लीजिए। मैंने पांचों पार्ट्स का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है और ऊपर आई बटन में भी लिंक दिया गया है। इस चैप्टर को हम लोग आगे समझना शुरू करें उससे पहले ये बात आप जान लीजिए कि twelfth English dot com की टीम ने आपके लिए एक बहुत ही हेल्पफुल और यूजफुल Notes तैयार किया है। इस Notes में हमने आपके पूरे बुक को डिजिटलाइज किया हुआ है। इसके साथ साथ आपके बुक के जितने भी Chapters हैं उनकी Line by Line हिन्दी दी गई है, यानी कि आप उन Chapters को अपने फ़ोन में पढ़ सकेंगे। साथ ही उनके हिन्दी के साथ, यानी एक लाइन जब आपने English में पढ़ा तो उसके सामने ही, उसके नीचे ही आपको उसकी हिन्दी मिलेगी, जिससे कि आपका रीडिंग एक्सपीरियंस बढ़ेगा। रीडिंग देने का फ़ायदा ये मिलेगा कि आप एग्जाम में न केवल Question Answers या Summary, बल्कि इससे रिलेटेड Objective Questions को भी बहुत अच्छे से टैकल कर पाएंगे। इसके साथ साथ आपका English समझने का स्टैंडर्ड भी इम्प्रूव होगा, आपका English कॉम्प्रिहेंशन का लेवल बढ़ जाएगा। इस Notes में केवल Line by Line हिन्दी नहीं दी गई है, बल्कि आपके इस चैप्टर में जितने भी इंपॉर्टेंट Word Meaning है उन सारे Word Meanings को भी दिया गया है। Word Meaning के साथ साथ आपके इस चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट Question Answers हैं उन Question Answers को भी इसमें शामिल किया गया है, ताकि आपको बहुत ज़्यादा मशक्क़त ना करनी पड़े और आप Question Answers भी एग्जाम के लिए तैयार कर सकें। और इसे Question Answers तक ही लिमिट नहीं रखा गया, बल्कि आपके बुक में जो वर्ड स्टडी या ग्रामर से रिलेटेड पोर्शन है उसका भी इसमें सॉल्यूशन दिया गया है। इसके साथ साथ आपके चैप्टर की जो Summary है वो दोनों लैंग्वेज में दी गई है। सबसे पहले चैप्टर को हिन्दी में समराइज किया गया है, इसके बाद उसी की English Summary भी दी गई है, यानी आप हिन्दी के साथ साथ English में भी चैप्टर को समराइज कर सकेंगे। और Summary के साथ साथ आपको Objective Questions भी मिल जाएंगे इस चैप्टर के जितने भी हैं। इस पीडीएफ Notes का Link मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उसे ज़रूर डाउनलोड कीजिए और पढ़ाई कीजिए। इसके साथ ही नीचे डिस्क्रिप्शन में ही मेरे WhatsApp का भी Link दिया गया है, उस Link पर टच करते ही आपको WhatsApp मैसेज भेजने का इंटरफेस खुल जाएगा। वहाँ पर 12th Notes लिखकर भेज दीजिए, मैं आपको ये Notes दे दूंगा। अगर आपने अभी तक Notes नहीं लिया है तो जल्दी मैसेज कर दीजिए और Notes लेकर बहुत अच्छे से पढ़ाई कीजिए, Notes तैयार कीजिए और बोर्ड की शानदार तैयारी कीजिए। चलिए अब हम लोग इस चैप्टर को आगे समझना शुरू करते हैं। इसके आगे गांधी जी ने लिखा है कि just as in the West they have made wonderful discoveries in things material, similarly Hinduism has made still more marvellous discoveries in things of religion, of the spirit, of the soul.
आप लोग यहाँ तक मैं पूरे चैप्टर को अच्छी तरह से समझ रहे हैं। ये आखिरी पार्ट है, सो इसके बाद कहानी खत्म हो जाएगी। यहाँ पर आपके लिए एक छोटा सा काम है। आपने अभी तक मैं चैप्टर को जितना भी समझा, आपको पाँच पॉइंट्स में नीचे कमेंट में अपने पूरे नॉलेज को समराइज करना है कि आपके अनुसार इस चैप्टर का बेस्ट गेट अवे क्या था, आप इस चैप्टर से क्या समझ करके निकल रहे हैं। आप में से जिसका भी बेस्ट आंसर होगा मैं उसे हार्ट शेप दूंगा और हार्ट मेरा जिसको मिलेगा उसके आंसर को मैं अगले वीडियो में फीचर भी करूंगा। यानी आपको अपना नाम अगले वीडियो में देखना है तो नीचे पांच पॉइंट्स में इस चैप्टर को जरूर समराइज कीजिएगा। इसके लिए इस पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा। कॉपी हो पास में तो कॉपी लेकर बैठिए, नोट्स पॉइंट बना लीजिए कि पांच पॉइंट्स में आप कैसे समराइज करेंगे। तो चलिए इसे समझते हैं। यहाँ गांधी जी ने लिखा है कि जिस तरह की पश्चिम में उन्होंने बहुत ही शानदार डिस्कवरीज की हैं, बहुत ही शानदार खोजें की हैं थिंग्स मटेरियल में, वस्तु वाली चीज़ों की, जो चीज़ें हैं हमारे आसपास की ज़रूरत की, उन सारे मामलों में, उसी तरह तो हिंदुइज्म ने भी बहुत सारी चीज़ों की खोज की थी, उससे भी ज़्यादा शानदार बेहतरीन चीज़ें खोजी थी। किस चीज़ में? तो धर्म के मामले में, आत्मा के लिए, हमारी रूह के लिए, इन सारी चीज़ों की खोज हमारे धर्म में बहुत अच्छे से हुई है। But we have no eye for those, for these great and fine discoveries. We are dazzled by the material progress that Western science has made. यहाँ गांधी जी कह रहे हैं कि लेकिन हमारा ध्यान ही नहीं जाता उन चीज़ों की तरफ, वो जो महान और बेहतरीन खोजें की गई हैं। We have no eye for these great discoveries. We are dazzled. Dazzled का अर्थ होता है अचंभित होना। उस नोट्स में आपको सारे इंपॉर्टेंट वर्ड्स मिल जाएंगे। का मतलब हुआ अचंभित होना, चकाचौंध से भर जाना। किस चीज़ से? मटेरियल प्रोग्रेस से, जो वस्तु वाली जो तरक्की है, प्रोग्रेस है, उस चीज़ से जो कि पश्चिमी विज्ञान ने की है। हम लोग उन चीज़ों की तरफ बिल्कुल अंधे हो चुके हैं, हमारी आंखें चौंधियाई हुई हैं, हमें बस पार्टीज दिखती हैं, बड़े-बड़े स्मार्टफोन्स दिख रहे हैं, बड़े-बड़े स्क्रीन की टीवीज दिख रही हैं, बहुत सारे एंटरटेनमेंट के रिसोर्सेज दिख रहे हैं, लेकिन हमारे हिंदुइज्म में जो चीज़ें बेहतर हैं उसकी तरफ हमारा ध्यान नहीं जा रहा है। इसके आगे गांधी जी एक बात और कहते हैं कि I am not enamoured of that progress. In fact it almost seems as though God, God in his wisdom has prevented India from progressing along those lines so that it might fulfill its special mission of resisting the onrush of materialism. Gandhi ji कहते हैं कि मुझे वो जो तरक्की है उससे बहुत ज़्यादा कोई आकर्षण नहीं है, मैं उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित नहीं हूँ। इनफैक्ट अगर मैं देखूं इंडिया को तो ऐसा मालूम पड़ता है, इट ऑलमोस्ट सीम्स जैसे कि भगवान ने बहुत ही बुद्धिमानी के साथ इंडिया को रोके रखा है, प्रिवेंट करके रखा है। प्रोग्रेसिंग यानी कि उस चीज के तरफ बढ़ने से, अलोंग दोज लाइंस, उन रास्तों पर बढ़ने से, जिससे कि ये अपने स्पेशल मिशन को कंप्लीट कर सके, उसको पूरा कर सके, जो इसको एक काम दिया गया था। किस चीज़ का काम था कि मटेरियलिज्म की तरफ, जो भौतिकवाद था, जो वस्तुवाद की तरफ दुनिया बढ़ रही थी, उस तरफ जो ऑनरश था असिस्ट करने का, उसको रोकने का, कि भारत रोक सके उस तरफ जो अंधी दौड़ लगी हुई है उस चीज़ से खुद को बचा सके और पूरी दुनिया को भी बचा सके। After all there is something in Hinduism that has kept it alive up till now. It has witnessed the fall of Babylonian, Syrian, Persian and Egyptian civilizations. इसके बाद गांधी जी कहते हैं कि आखिरकार कुछ तो है हिंदू धर्म में, हिंदुस्तानी सभ्यता में, कि उसने इसे अभी तक जिंदा रखा हुआ है और इसने अपनी आंखों के सामने बेबीलोनिया की सभ्यता को, सीरिया की सभ्यता को, पर्सिया को, इजिप्ट को, मिस्र को, इन सारी सभ्यताओं को डूबते हुए देखा है, इन सारी सभ्यताओं को गिरते हुए, खत्म होते हुए देखा है। तो आखिर कुछ तो खासियत है भारत की सभ्यता में कि ये अभी तक जिंदा है। Cast look around you, where is Rome and where is Greece? Can you find today anywhere the Italy of Gibbon और rather the ancient Rome? For Rome was Italy. Go to Greece, where is the world famous Attic civilization? Gandhi ji कहते हैं कि अपने आसपास एक नजर डालो। कास्ट मतलब होता है डालना। अपने आसपास एक नजर डालो और पता करो कि कहाँ है रोम, कहाँ है ग्रीस। क्या तुम्हें आज कहीं पर भी इटली मिल रहा है गिब्बन का? गिब्बन एक राइटर थे, उन्होंने जिस इटली का बखान किया था, क्या वो इटली आज कहीं दिखता है? इटली या प्राचीन रोम दिख रहा है तुम्हें? क्योंकि रोम ही तो इटली था। ग्रीस जाकर के देखो कि पूरी जो विश्व में प्रसिद्ध थी एक अटारी सभ्यता, वो कहाँ है? क्या कहीं पर भी उसके नामो निशान तुम्हें मिलते हैं? Then coming to India, let one go through the most ancient records and then look around you, and you would be constrained to say, yes, I see here ancient India still living. इसके बाद भारत की तरफ लौटो और किसी को भी भारत की सबसे प्राचीन जो यहाँ के ग्रंथ हैं, जो रिकॉर्ड्स हैं, जो किताबें हैं, उनके, उनसे गुजरने के लिए कहो, उनको देखने के लिए कहो और उसके बाद अपने आसपास नजर डालो तो तुम्हें ये पता चलेगा कि तुम ये कहने पर मजबूर हो जाओगे कि हाँ, मैं अभी भी यहाँ पर प्राचीन जो भारत है, एंशिएंट इंडिया, उसको जीता हुआ देख रहा हूं। यानी भारत खत्म नहीं हुआ। True, there were dung heaps too here and there, but there are rich treasures buried under them. यहाँ गांधी जी कहते हैं कि सही है, ये बात मानी जा सकती है कि पहले के समय में डंग हिप्स का अर्थ होता है गोबर, कचरा, बहुत सारी बुराइयां, यानी कि बहुत सारी बुराइयां थी इस सभ्यता के अंदर, लेकिन ऐसा तो था नहीं कि शुरुआत से बुराइयां ही थी।
अगर तुम देखोगे तो उन सभ्यताओं के नीचे बहुत सारे बहुत कीमती खजाने दफन हैं। यानी कि वो जो कल्चर अभी बुरा बन चुका है वो एक्चुअली बुरा नहीं शुरू हुआ था, बल्कि उसके पीछे जाकर के देखें तो उसके अंदर बहुत सारी अच्छाइयां देखने को मिलेंगी। बहुत अच्छी सभ्यता हुआ करती थी और हम बेहतरीन जीवन जिया करते थे। यानी कि जो बुराइयां भी तुम्हें दिख रही हैं पास्ट में, उसके भी और पीछे देखोगे जाकर तो उनके नीचे तुम्हें बहुत सारी अच्छाइयां दफन मिलेंगी। And the reason why it has survived is that the end which Hinduism set before it was not development along material but spiritual lines. और इतने दिनों तक जीने का, इतने दिनों तक इस सभ्यता के जिंदा रहने का, इतने दिनों तक सरवाइव करने के पीछे का कारण क्या रहा कि जो भारतीय सभ्यता थी, जो हिंदू सभ्यता थी, उसने जो भी रास्ता चुना था आगे बढ़ने का, उसमें उन्होंने जो एंड तय किया था कि हमें कहाँ रुकना है, वो जो डेवलपमेंट था वो मटेरियल लाइन की तरफ नहीं था, वो वस्तुओं की प्राप्ति में नहीं था कि मेरे पास एक कार हो जाएगी तो हम संतुष्ट हो जाएंगे, मेरे पास एक बड़ा घर हो जाएगा तो हम संतुष्ट हो जाएंगे, या मेरे पास इतने रुपए हो जाएंगे तो हम संतुष्ट हो जाएंगे, बल्कि वो अंत एक स्पिरिचुअल लाइंस पर हुआ करता था। आध्यात्मिक खोज की तरफ बढ़ते थे हम लोग। हम लोग शांति की बात करते थे, हम लोग समृद्धि की बात करते थे, हम लोग आनंद की बात करते थे, स्वास्थ्य की बात करते थे, सौहार्द की बात करते थे। इस वजह से ये सभ्यता अभी तक सरवाइव कर पाई है, इसी वजह से ये सभ्यता इतनी दूर आ पाई है। Our civilization, our culture, our Swaraj depends not upon multiplying our wants, self-indulgence, but upon restricting wants, self-denial. हमारी सभ्यता, हमारी संस्कृति, हमारा स्वराज जो है वो हमारी इच्छाएं जो हैं, हमारे जो प्रवृत्ति है सेल्फ इंडल्जेंस की, उस चीज में शामिल हो जाने की, हर चीज का सुख भोगने की, उसके मल्टीप्लिकेशन में नहीं है, उसको गुना करने में, उसको बढ़ाते जाने में नहीं है, बल्कि किस पर यह निर्भर करता है कि रेस्ट्रिक्ट करें हम उन वांट्स को, उन इच्छाओं का हम विरोध करें, प्रतिरोध करें, उसे नियंत्रण में रखें और सेल्फ डिनाइल की तरफ बढ़ें। हम हमारी जो छोटी-छोटी इच्छाएं, जो छोटी-छोटी खुशियों, लालसाओं के तरफ जो हम लोग भागते हैं, उससे खुद को रोक सकें। इसमें हमारी असली तरक्की है। हमारी सभ्यता का, हमारे संस्कृति का और हमारे स्वराज का सारा सार इसी में निहित है। European civilization is no doubt suited for the Europeans, but it will mean ruin for India if we endeavor to copy it. अगर यूरोपीय सभ्यता की बात करें तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि ये यूरोपीय लोगों के लिए बहुत ही सुटेबल है, उन पर जचती है, उनके अनुरूप है। लेकिन अगर हम इसे कॉपी करने की कोशिश करते हैं तो ये हमारे लिए, हमारे देश के लिए, इंडिया के लिए ये बर्बादी की तरह साबित होगा।
This is not to say that we may not adopt and assimilate whatever may be good and capable of assimilation by us, as it does not also mean that even the Europeans will not have to part with whatever evil might have crept into it. आगे गांधी जी कह रहे हैं कि ये कहने की जरूरत ही नहीं है कि हम लोग उन चीजों को अडॉप्ट ना करें, उन चीजों को ना अपनाएँ जो कि, और उन चीजों को एकीकरण ना करें, उन चीजों को अपनी सभ्यता का हिस्सा ना बनाएँ जो कि अच्छी हैं या जिनका एकीकरण किया जा सकता है हमारे द्वारा। उसी जैसे कि यूरोपियन लोगों की बात करें तो जो चीजें, जो बुराइयाँ उनमें शामिल हो गई हैं, क्रेप्ट इनटू इट, उन लोगों को उससे अलग होना पड़ेगा। पार्ट विद का अर्थ होता है अलग होना, उनको उससे अलग होना पड़ेगा, उससे दूरी बनानी पड़ेगी। The incessant search for material comforts and their multiplication is such an evil, and I make bold to say that the Europeans themselves will have to remodel their outlook if they are not to perish under the weight of the comforts to which they are becoming slaves. इसके आगे गांधी जी कहते हैं क्या कि अगर हम लगातार मटेरियल कंफर्ट की तलाश में लगे रहते हैं और उन्हें बढ़ाने की फिराक में लगे रहते हैं तो ये बहुत बड़ी बुराई है। और मैं यहाँ पर बहुत ही बोल्ड होकर के, बहुत ही ज़्यादा सख्त होकर के ये कहूँगा कि यूरोपियंस जो हैं, जो यूरोप के लोग हैं, उन्हें भी अपने जीने के तरीके को, अपने नज़रिए को बदलना होगा। अगर वे लोग अभी जो कंफर्ट अपने आसपास जुटा चुके हैं, उसके बन चुके हैं, उसके वजन के नीचे दबकर खत्म नहीं होना चाहते तो यानी कि जो सुख सुविधाओं की जिंदगी के पीछे पड़ चुके हैं अभी यूरोपीय लोग, जिस तरह से वो लोग हमेशा के लिए इसके गुलाम बन चुके हैं, अगर वे लोग इस आराम, इस सहूलियत के वजन के नीचे दबकर खत्म नहीं होना चाहते तो उन्हें अपने पूरे नजरिए को रिमॉडल करना होगा, उन्हें सब कुछ को बदलना होगा। It may be that my reading is wrong, but I know that for India to run after the golden fleece is to court certain death. यहाँ गांधी जी कहीं पर पढ़े हुए का उल्लेख कर रहे हैं और वो कहते हैं कि हो सकता है कि मैं गलत हूं, लेकिन मैं जहाँ तक जान रहा हूं, अगर भारत गोल्डन फ्लीस की तरफ बढ़ता है, ये ग्रीक माइथोलॉजी का एक सोने का घड़ा होता है जिसमें कि, कि बहुत खतरा होता है। ये एक आग से भरे हुए महल में रखा होता है जिसकी रखवाली एक बड़ा सा सांप कर रहा होता है। तो अगर भारत भी उस चीज की तरफ बढ़ना चाहता है जहां की केवल उसे रुपया पैसा चाहिए, केवल कंफर्ट चाहिए, आराम चाहिए, सुख सुविधाएँ चाहिए, तो सचमुच वो मौत की तरफ बढ़ रहा है, उसका मरना निश्चित हो जाएगा। Let us engrave on our hearts the motto of a Western philosopher, plain living and high thinking.
यहाँ गांधी जी अपने हृदय में, अपने दिल में एक बात अंकित कर लेने के लिए कहते हैं, खोद करके एकदम उकेर लेने के लिए कहते हैं कि एक वेस्टर्न फिलोसोफर ने कहा था कि सादा जीवन होना चाहिए और ऊंचे विचार होने चाहिए। प्लेन लिविंग, सादा जीवन, हाई थिंकिंग, उच्च विचार। वही इसी चीज की गांधी जी गुजारिश कर रहे हैं सभी से कि आओ हम सभी लोग अपने सीने पर इस चीज को उकेर लें ताकि हमारे जीने का स्तर इंप्रूव हो सके, आप इसे सादा जिंदगी बिता सकें, ऊंचे विचारों की तरफ बढ़ सकें, यानी शिक्षा को महत्व दे सकें, बुद्धिमानी को महत्व दे सकें, न कि जीने का स्तर आप हमेशा ऊंचा करते रहें। Today it is certain that the millions cannot have high living, and we the few who profess to do the thinking for the masses run the risk in a vain search after high living of missing high thinking. आज अगर देखें तो ये तय है कि लाखों लोग, करोड़ों लोग ऐसे हैं जो कि जीने का स्टैंडर्ड बहुत ऊंचा नहीं रख सकते, हाई लिविंग नहीं रख सकते, लेकिन हम में से कुछ लोग जो कि लोगों के लिए सोचते हैं, जो मास पॉपुलेशन है, जो बड़ी आबादी है, उसके लिए सोचने की बात करते हैं, उसकी वकालत करते हैं, उनके सामने ये रिस्क आ जाता है कि हम अपनी ज़िंदगी को हाई लिविंग के पीछे खर्च ना करें, क्योंकि करोड़ों लोग ऐसे हैं जो हाई लिविंग को मेंटेन नहीं कर सकते। तो उसकी तरफ खर्च में अपनी ज़िंदगी को, अपने विचारों को, अपने एनर्जी को वेस्ट करने से अच्छा होगा कि हम हाई थिंकिंग के ऊपर फोकस करें, वरना हम इसे मिस कर देंगे। हम अगर हाई लिविंग जुटाने के पीछे पड़े रहे कि नहीं गरीबों को अमीर से अमीर बनाते जाना है, या फिर जो भी लोग हैं सभी के पास पैसा आ जाए, सभी के पास कंफर्ट आ जाए, तो उससे बेहतर है कि हम उनके लिए सोचने, जीने का स्तर ऊंचा करें, इस तौर पर कि वो जिस भी स्थिति में वहां से संतुष्ट हो सके, वो खुशहाली के साथ जिंदगी बिता सके। Civilization in the real sense of term consists not in the multiplication but in the deliberate and voluntary restriction of wants. Gandhi ji कहते हैं कि अगर सभ्यता की बात करें तो civilization in the real sense of term, सही मायनों में ये मल्टीप्लिकेशन में नहीं है, चीजों को बहुत ज्यादा गुना करने में, बहुत ज्यादा बढ़ाने में, बहुत ज्यादा जुटाने में नहीं है, बल्कि किसमें है तो डेलिबरेट एंड वॉलंटरी रेस्ट्रिक्शन, बल्कि डेलिबरेट, डेलिबरेट यानी जानबूझकर, पूरे जानकारी के साथ, बिल्कुल सजगता के साथ, और वॉलंटरी यानी स्वेच्छा से, अपनी इच्छा से, कोई हमको जबरदस्ती ना बोले उसको करने के लिए, उस सारी चीजों के साथ हम अपनी इच्छाओं को अपने कंट्रोल में रखें, हम अपने नियंत्रण में रखें। यही वास्तविक अर्थ होगा सिविलाइजेशन का।
This alone increases and promotes contentment, real happiness and capacity for service. और केवल अगर हम इतना सा कर जाते हैं तो यही एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देती है और इस चीज़ को बहुत ही ज़्यादा बढ़ावा भी देती है कि हम संतुष्टि की तरफ बढ़ें, हमारे जीवन में असली खुशी आए और हमारे अंदर एक सेवा भाव आ सके, सेवा के लिए जो ज़रूरी क्षमता है वो आ सके। यानी कि अगर हम केवल इतना सा करने लग जाएं कि हम चीज़ों को बहुत ज़्यादा जुटाने की तरफ ना बढ़ करके हम कंप्लीट फील करने पे काम करें, हम चीज़ों को रोकें, अपने आसपास ही दायरे में रखें, तो केवल इतना सा करने से हमारी ज़िंदगी में संतुष्टि आ जाएगी, असली खुशी को हम महसूस कर पाएंगे, साथ ही हमारे अंदर एक सेवा भाव भी आएगा। A certain degree of physical harmony and comfort is necessary, but above a certain level it becomes a hindrance instead of help. आखिरी पैराग्राफ में गांधी जी कहते हैं कि एक हद तक अगर हम देखें तो a certain degree of physical harmony, शारीरिक सुख की बात करें, इसके आराम की बात करें, तो एक कुछ हद तक ये जरूरी है, लेकिन एक हद के बाद, एक लिमिट के बाद ये हमारे लिए एक रुकावट की तरह बन जाता है। हेल्प होने के बजाय ये एक रुकावट बनने लग जाता है हमारे लिए। Therefore, the ideal of creating an unlimited number of wants and satisfying them seems to be a delusion and a snare. इसलिए अगर हम असीमित इच्छाओं की बात करें, उसको क्रिएट करने का हमारे अंदर विचार आता है और उन्हें संतुष्ट करने के पीछे अगर हम पड़ जाते हैं, तो ये एक तरह से एक भ्रम की तरह है, एक जाल की तरह है। यानी कि हम बहुत सारी इच्छाओं को भर लेते हैं अपने अंदर कि हमें गाड़ी चाहिए, हमें घर चाहिए, हमें ये चाहिए, हमें वो चाहिए, वरना हमें इज्जत नहीं होगी, हमारा जीवन अच्छा नहीं कटेगा। तो ये हमारे लिए एक जाल की तरह बन जाता है, ये भ्रम की तरह हो जाता है हमारे लिए, और हम जिंदगी भर फिर भागते रहते हैं और हमारी जिंदगी में फिर कहीं भी हमें संतोष नहीं मिलता। The satisfaction of one's physical needs, even the intellectual needs of one's narrow self, must meet at a certain point a dead stop before it degenerates into physical and intellectual voluptuousness. इसी वजह से अगर हम एक किसी भी इंसान के फिजिकल नीड्स की बात करें, उसके शारीरिक ज़रूरतों की बात करें, या फिर उसका जो सीमित सोच है, एक जो नॉर नैरो सेल्फ होता है हमारा, जो स्वार्थ होता है, उसके अकॉर्डिंग ही इंटेलेक्चुअल नीड्स की भी बात करें, बौद्धिक ज़रूरतें। कई लोग कहते हैं कि मुझे बहुत ज़्यादा कुछ देखना पसंद है, बहुत सीखना है, बहुत कुछ हासिल करना है, ये सब कुछ भी एक हद के बाद must meet a certain point, एक निश्चित बिंदु पर पहुंच करके खत्म होना चाहिए। न केवल आपकी शारीरिक ज़रूरतें, भौतिक ज़रूरतें, बल्कि बौद्धिक और मानसिक ज़रूरतें भी एक हद के बाद खत्म हो जानी चाहिए, इससे पहले कि ये फिजिकल या इंटेलेक्चुअल वोलेप्टसनेस में बदल जाए। यहाँ पर वोलेप्टसनेस का अर्थ होता है विलासिता, यानी कि इससे पहले कि ये हम शारीरिक सुख, विलासिता या फिर इंटेलेक्चुअल वोलेप्टसनेस की तरफ बढ़ जाए, हमारे लिए बौद्धिक विलासिता की ये चीज़ हो जाए, हमें उसे एक सर्टेन पॉइंट पर एक डेड स्टॉप की तरफ लेके जाना ही चाहिए।
A man must arrange his physical and cultural circumstances so that they do not hinder him in his service of humanity, on which all his energies should be concentrated. आखिरी लाइन में गांधी जी कहते हैं कि एक इंसान की अगर शारीरिक यानी कि भौतिक और सांस्कृतिक हालातों की बात करें तो उसके सांस्कृतिक और भौतिक हालात हमेशा ही इस तरह से अरेंज होने चाहिए कि वो किसी भी तरह उसके लिए वो रुकावट न क्रिएट करें, किसी भी मानवता की सर्विस की बात आए तो, जिसके लिए कि उसकी सारी ऊर्जा को फोकस होना चाहिए उसी की तरफ, जिस मानवता की सेवा की तरफ उसकी सारी ऊर्जा केंद्रित होनी चाहिए, उसके रास्ते में किसी भी तरह से किसी भी कल्चर को या किसी भी भौतिक स्थिति को रुकावट नहीं बनना चाहिए। यानी एक इंसान जो इस दुनिया के लिए कर सकता है, जिसकी उसके अंदर संभावनाएं हैं, उन सारी चीज़ों में कोई भी चीज़ रुकावट नहीं बननी चाहिए। और अगर ये रुकावट बन रही है तो वो कभी भी एक अच्छा कल्चर नहीं कहलाएगा। इसके साथ ही हमारा ये चैप्टर खत्म होता है। तुम चाहो तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन से या फिर दिए गए WhatsApp नंबर पर 12th Notes लिखकर एक मैसेज भेजकर इस पूरे चैप्टर की Line by Line हिन्दी, इसके सारे Word Meanings, सारे Question Answers और इसके साथ साथ इसके सारे Objective Questions और हिन्दी और English में इस चैप्टर की Summary का Notes ले सकते हो। Notes लो, Notes बनाओ, पूरे चैप्टर को Line by Line खुद हिन्दी में पढ़ो और बोर्ड की बहुत अच्छी तैयारी करो और साथ ही English को हमेशा के लिए मजबूत करते हुए आगे बढ़ो। इस चैप्टर से तुमने जो भी सीखा समझा उसे 5 लाइन में नीचे कमेंट में समराइज करो। तुम्हारा कमेंट मुझे पसंद आया, तुम्हारा Summary मुझे पसंद आया उस 5 पॉइंट में, तो मैं अगले वीडियो में तुम्हें फीचर करूंगा, तुम्हारे नाम के साथ तुम्हारे रिस्पॉन्स को दिखाऊंगा और तुम्हारे बुक के सारे पोएम्स को मैंने इस प्लेलिस्ट में समराइज किया हुआ है। पूरा पोएम एनिमेटेड वीडियोस के फॉर्म में है, तुमने उसे अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर देखो, और देख लिया है तो भी समय-समय पर उसे रिवाइज करते रहो। मिलता हूं तुमसे भारत इज माय होम के एक्सप्लेनेशन के साथ अगले वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखो, खुश रहो और एक बेहतरीन दिन बिताओ।